Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज के वीडियो में जानेंगे कि pregnancy के दौरान अगर गर्भवती महिला को कच्चे चावल खाना बहुत ज़्यादा पसंद आने लग जाता है या फिर पके हुए ही चावल उनको खाना बहुत ज़्यादा पसंद आता है, तो ऐसे में क्या पता लगाया जा सकता है कि उनके garbh में एक लड़का है या फिर एक लड़की। तो आज के वीडियो में इसी के बारे में बात की जाएगी, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो चलिए जानते हैं कि क्या pregnancy के दौरान चावल खाने से लड़का या लड़की का पता लगाया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, pregnancy के दौरान गर्भवती महिलाओं को कई बार ऐसा होता है कि किसी चीज़ के लिए उनको बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो जाती है, कोई चीज़ खाना उनको pregnancy में बहुत ज़्यादा अचानक से पसंद आने लग जाता है। तो ऐसे ही अगर pregnancy के दौरान आपको चावल खाना बहुत ज़्यादा पसंद आने लग जाता है, चाहे वो चावल पका हुआ हो या फिर कच्चा हो, अगर आपको pregnancy के दौरान चावल खाना पसंद आता है तो माना जाता है कि आपके garbh में एक लड़की पल रही है। ये मैं अपना अनुभव बता रही हूँ और मैंने अपने आसपास काफ़ी महिलाओं को देखा और सुना है, तो यही पता चला है कि उनको कच्चे चावल खाने की क्रेविंग हुई थी तो उनको लड़की हुई। मैंने अपनी बहन को भी देखा है, उसको कच्चे चावल खाना बहुत ज़्यादा पसंद आता था तो उसको लड़की हुई। और आसपास मैंने बहुत सारी महिलाओं को भी देखा है कि कच्चे चावल खाना उनको बहुत ज़्यादा पसंद आता था तो उनको लड़की हुई। उसी तरह अगर pregnancy के दौरान अगर गर्भवती महिला को रोटियों की महक से उल्टियाँ होती हैं तो ऐसे में माना जाता है कि उनके garbh में एक लड़की पल रही है। लड़के के टाइम पर भी हो सकता है, लेकिन लड़की के टाइम पर ज़्यादातर ये देखने को मिलता है। और वहीं अगर महिला को चावल खाना बहुत ज़्यादा पसंद आने लग जाता है pregnancy के दौरान तो माना जाता है कि उनके garbh में एक लड़की पल रही है। फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर पहले से चावल को लेकर एक वीडियो बनाया हुआ है मैंने, उसमें बहुत सारे कमेंट्स आए हैं, तो उसमें मेरे सब्सक्राइबर्स का कहना है कि उनको कच्चे चावल या फिर चावल खाना बहुत ज़्यादा पसंद आया था pregnancy के दौरान तो उनको बेटी हुई। तो इससे भी ये साबित होता है कि चावल खाने से garbh में लड़की होती है, लेकिन इनका कोई भी साइंटिफिक प्रमाण नहीं है, तो इसे हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं मान सकते हैं। और वीडियो बनाने का उद्देश्य बस आपके मन की उत्सुकता को कम करना था। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।